नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ओम खन्ना और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Tipss4Health। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित बिल्कुल सटीक जानकारियाँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो के टाइटल से ही समझ गए होंगे कि आज हम किस विषय में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, बेकिंग सोडा और नींबू का बहुत से ऐसे प्रयोग हैं जो आपने यूट्यूब में देखे होंगे, लेकिन आज हम इस बेकिंग सोडा और नींबू का एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहे हैं जिससे आप अपनी कोहनी और पैरों के पंजों में जो कालापन आ जाता है उसे बिल्कुल 100% दूर कर सकते हैं। दोस्तों, उसके लिए करना केवल आपको इतना है कि आपको बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है, उसे लेना है और उसमें नींबू को आधा काट कर उसमें डिप करना है। Then उसके बाद आपको जहाँ पर इस प्रकार काले रंग का घेरा हो चुका है आपके, या कोहनी पे या पंजे में किसी प्रकार का कालापन आ चुका है, उसमें आपको उसे 10 मिनट तक कम से कम रब करना है। दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कोई भी नुस्खा अगर होता है, अगर हम जो प्रयोग करते हैं वो अचानक से लाभ नहीं देता है। आप सभी जानते होंगे, कोई भी प्रयोग अगर आप अपने शरीर पे या किसी बीमारी के ऊपर करते हैं तो अचानक से वो लाभ नहीं करता है, धीरे-धीरे उसका असर मिलता है। तो दोस्तों, अगर आप सोचें कि एक या दो दिन में आपका ये कालापन बिल्कुल दूर हो जाएगा तो ऐसा मुमकिन नहीं है। आप इस प्रयोग को कम से कम 10 से 15 दिन प्रयोग करिए, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ धीरे-धीरे आपका ये कालापन बिल्कुल दूर हो जाएगा। और ये कोई मजाक नहीं है, ये किया हुआ प्रयोग है और इसको जो है आप कम से कम 5 से 10 मिनट तक उस जहाँ पर आपका ये कालापन आ गया है वहाँ पर उसको रब करिए, धीरे-धीरे आपका ये कालापन बिल्कुल दूर होता चला जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अगर आप ये प्रयोग करें और आपको लाभ मिले तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। नमस्कार।